Hello students, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ और आज हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ नाउन। बच्चों, इससे पहले वाली वीडियो में हमने पढ़ा था कि नाउन किसे कहते हैं, नाउन की डेफिनेशन क्या होती है। तो बच्चों, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इसको समझने से पहले वो वीडियो ज़रूर देखिए ताकि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आ पाए। और अगर आपको वीडियो देखनी है तो उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन के रूप में दिया हुआ है, उसको क्लिक कीजिए और नाउन की डेफिनेशन को देखकर समझिए। तो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ नाउन, यानी कि नाउन के प्रकार, संज्ञा के प्रकार। तो चलिए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। बच्चों, हमें नाउन के फाइव डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बारे में पढ़ना है। कौन-कौन से हैं वो टाइप्स? सबसे पहले है proper noun, फिर है common noun, उसके बाद material noun, फिर है abstract noun और लास्ट में है हमारा collective noun. तो चलिए इन सभी टाइप्स के बारे में डिटेल में जानते हैं कि ये क्या होते हैं। तो बच्चों, टाइप्स ऑफ नाउन में सबसे पहले हम पढ़ेंगे proper noun. Proper noun को हिंदी में कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। Proper noun refers to the name of a particular place, person और थिंग। तो पर्टिक-, जो proper noun होता है बच्चों, किसके लिए यूज होता है? जब किसी प्रॉपर किसी व्यक्ति का नाम होता है, किसी प्लेस का नाम होता है या किसी चीज़ का नाम दिया होता है तो वो कहलाता है proper noun, यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा। देखिए, सबसे पहले हमें दिया है हर्षित। तो हर्षित किसका नाम है? ये, ये किसी पर्सन का नाम हो सकता है। अब है दिल्ली, तो दिल्ली भी पर्टिकुलर किसी जगह का नाम है, प्लेस का नाम है। उसके बाद है सीमा, तो सीमा भी किसी गर्ल का नाम है, लड़की का नाम है। फिर है यमुना, तो यमुना भी बच्चों किसका नाम है? रिवर का। तो ये सभी के सभी नाम किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए यूज़ हुए हैं, चाहे वो पर्सन हो, प्लेस हो या थिंग हो। तो जो भी नाम किसी पर्टिकुलर प्लेस, पर्सन और थिंग के लिए यूज होता है वह कहलाता है proper noun, यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा।
proper noun के बाद अब नेक्स्ट टाइप कौन सा है? Common noun. Common noun को हिंदी में कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। Common noun refers to the name common to all person और थिंग्स ऑफ सेम काइंड। तो बच्चों, जो एक ही तरह के पर्सन के लिए, एक ही तरह चीज़ों के लिए जो नाउन यूज़ होते हैं उन्हें कहते हैं common noun. देखिए जैसे कि एग्जाम्पल में दिया है माउंटेन, तो माउंटेन तो कोई भी माउंटेन हो सकता है। जब कोई स्पेसिफिक नाम नहीं दिया होता कि माउंटेन का नाम क्या है तो उसे कहते हैं common noun. उसके बाद दिया है कंट्री, तो कंट्री भी कोई भी देश हो सकता है। इसमें किसी देश का नाम स्पेसिफाई नहीं किया गया कि पर्टिकुलर किसी देश का नाम बताया गया हो, ऐसा नहीं है। अब है बॉय, तो बॉय भी कोई भी लड़का हो सकता है, इसमें भी किसी बॉय का नाम नहीं दिया हुआ। जहाँ पर्टिकुलर नाम नहीं दिया होता और सभी एक ही तरह की चीज़ों के लिए, एक ही तरह के पर्सन्स के लिए एक ही वर्ड यूज़ होता है, वो कहलाता है common noun. अब नेक्स्ट टाइप है हमारी abstract noun. Abstract noun को बच्चों भाववाचक संज्ञा भी कहते हैं। Name of anything which can neither be seen nor be touched but can be felt is called abstract noun. तो बच्चों, जिस चीज़ को ना तो हम देख सकते हैं और ना ही हम उसको टच कर सकते हैं, सिर्फ उसको फील कर सकते हैं, तो वे सभी नाउन क्या कहलाते हैं? abstract noun कहलाते हैं। देखिए जैसे फ्रेंडशिप, तो बच्चों फ्रेंडशिप को आप ना तो टच करके बता सकते हैं और ना ही देख सकते हैं, सिर्फ फील कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है चाइल्डहुड, तो चाइल्डहुड को भी बच्चों, बचपन को भी ना ही तो हम टच कर सकते हैं और ना ही देख सकते हैं, बल्कि ये एक महसूस करने की चीज़ें हैं। अब है ड्रीम, तो ड्रीम भी क्या है बच्चों, ना तो देख सकते हैं उसको हम और ना ही टच कर सकते हैं, सिर्फ इसको फील किया जा सकता है। तो जो भी चीज़ें हम सिर्फ फील करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है बच्चों, वो सभी नाउन क्या कहलाते हैं? Abstract noun. अब नेक्स्ट टाइप है collective noun, समूहवाचक संज्ञा। Collective nouns refers to the name of a group और collection of many taken together. तो collective noun बच्चों किसके लिए यूज होता है? जब बहुत से लोगों का ग्रुप, बहुत सी चीज़ों का ग्रुप होता है या कुछ चीज़ों का कलेक्शन होता है साथ में, तो उसके लिए यूज़ करते हैं हम collective noun. ये देखिए यहाँ दिया है कमेटी, तो कमेटी में बहुत सारे मेंबर हो सकते हैं। अब है फैमिली, तो फैमिली भी क्या है, बहुत सारे मेंबर्स का, फैमिली मेंबर्स का ग्रुप है।
फिर है बंच। बंच यानी कि गुच्छा। तो बंच में बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जो कि गुच्छे के रूप में मिलती है। जैसे मान लीजिए बंच ऑफ ग्रेप्स हो सकता है, बंच ऑफ कीज़ हो सकता है। तो उसमें भी क्या है, कलेक्शन होता है उन चीज़ों का। अब है क्लास, तो क्लास में भी बहुत सारे लोगों का समूह होता है। अब ये है ग्रुप, तो ग्रुप में भी क्या होता है बच्चों, बहुत सारे लोग हो सकते हैं और किसी भी चीज़ का ग्रुप हो सकता है। फिर दिया है स्टाफ, तो स्टाफ में भी बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हो सकते हैं, बहुत सारे लोग हो सकते हैं। तो इसलिए बच्चों ये सब क्या कहलाते हैं, collective noun कहलाते हैं। अब नेक्स्ट टाइप कौन सी है बच्चों, material noun. Material noun को हिंदी में कहा जाता है द्रव्यवाचक संज्ञा। These are the noun that refers to the name of material और substance out of which things are made. तो बच्चों material noun किन चीज़ों के नाम के लिए यूज़ होता है, उन मटेरियल्स के लिए या उन पदार्थों के लिए जिनसे कि कोई चीज़ मिलकर बनती है। जैसे एग्जाम्पल में देखिए मेटल, तो मेटल क्या है बच्चों, कोई मटेरियल है जिससे कि कोई चीज़ हम बना सकते हैं। सिल्वर भी क्या है, मेटल है। आयरन भी क्या है, मेटल है। और प्लास्टिक क्या है, कोई मटेरियल है जिससे कि डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बनती हैं। तो ये सभी क्या कहलाएंगे बच्चों, material noun. तो बच्चों आज की वीडियो में बस इतना ही, लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे वो भी इस तरह के सभी टॉपिक्स को कवर कर पाएँ। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए। बच्चों अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो बच्चों हमारी नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट वर्कशीट आएंगी जो कि नाउन से रिलेटेड होंगी, जिनको करके आपको ये पता चल पाएगा कि आपको ये टॉपिक कितना समझ में आया है। तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिए। और लास्ट में बस यही कहूँगी, घर पर रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.